आदाब, मैं हूँ Yasmeen Khan और अभी मैं हूँ लुधियाना में और मेरे साथ एक बहुत ही फेमस डॉक्टर है और ये जो डॉक्टर हैं काफ़ी सारे लोगों को एक ऐसी लाइफ में मोमेंट्स दिए हैं उन्होंने जो वो शायद लाइफ टाइम चेरिश करेंगे। मेरे साथ है IVF expert doctor Sumita Sofat. Thank you so much ma'am for your time. सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी कि ये जो IVF का कॉन्सेप्ट है काफ़ी नया है, ऑल्दो इंग्लैंड में तो काफ़ी पहले स्टार्ट हुआ, बट इंडिया में अभी I think लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं है। सो I would really want कि अगर आप हमारे ऑडियंस को इसके बारे में बताएं what is the procedure like and क्या है एक्चुअल में IVF.
देखो, जो IVF है वो काफ़ी सालों से आया हुआ है। इनफैक्ट इंडिया में पहले ये बहुत बड़े शहरों में आया था, तो जो लोग छोटे शहरों में रहते थे या छोटी स्टेट्स में रहते थे वो इसका फ़ायदा नहीं उठा पाए। बट अब अवेयरनेस ज़्यादा हो रही है, इनफर्टिलिटी का जो रेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो IVF की अवेलेबिलिटी हो रही है।
हम्म।
तो जो इनफर्टिलिटी पेशेंट्स है जिनके बेबी नहीं हो रहा, उनके लिए ये एक बून है।
हम्म।
तो इसके ये एक ऐसा प्रोसीजर है जो कुदरत में, मतलब जो जिसे कहते हैं कुदरत ने करना था, पर किसी भी प्रॉब्लम के कारण, चाहे वो मेल में हो या फीमेल में हो, तो उनको प्रेगनेंसी नहीं हो रही, तो वो IVF के जरिए अपना बेबी ले सकते हैं।
हम्म। हम्म। तो लाइक जब आपके पास पेशेंट्स आते हैं तो like how do you know कि मतलब किसको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, is it the male और the female, like what's the entire procedure like?
देखिए, जब कोई भी इनफर्टाइल कपल आता है तो अगर वो एक साल से ज़्यादा ट्राई कर रहा है और उसके बेबी नहीं हो रहा, तो डेफिनेटली उसको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो IVF प्रोसीजर है स्पेशली उन पेशेंट्स के लिए, आजकल एडवांस्ड IVF भी आ गया, न्यूअर टेक्निक्स आ गई हैं, तो उन पेशेंट्स के लिए है जिनको बहुत देर हो गई है, बेबी नहीं हो रहा, जो छोटी टेक्निक्स ट्राई कर चुके हैं लाइक आईयूआई वगैरह, वो सक्सेसफुल नहीं हुआ, किसी को एंडोमेट्रियोसिस है, किसी की ट्यूब्स बंद है, या फिर मेल फैक्टर इनफर्टिलिटी है, स्पर्म काउंट जो बिल्कुल निल है या इतना कम है कि बेबी नेचुरली नहीं कंसीव हो, हो रहा, तो ऐसा पेशेंट IVF, इक्सी वगैरह के लिए जा सकता है।
हम्म। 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 अब जब अगर किसी पेशेंट ने IVF ट्रीटमेंट लिया एंड उसका फाइनली उन्हें कंसीव करा, तो फिर उसके बाद क्या डूज एंड डोंट्स है जो उस पेशेंट को फॉलो करने होते हैं?
आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगी कि IVF बेबी बिल्कुल एक नॉर्मल बेबी की तरह होता है और पेशेंट का अपना ही बेबी होता है।
हम्म। हम्म।
ये नहीं है कि IVF बेबी इज डिफरेंट. जब एक लेडी IVF के जरिए प्रेग्नेंट होती है, उसको थोड़ी बहुत प्रिकॉशंस रखनी पड़ती है क्योंकि बेबी बहुत प्रेशियस है और बहुत सालों बाद हुआ है।
हम्म।
अदरवाइज इतने स्पेसिफिक को, कोई डिफरेंस नहीं है। IVF बेबी भी नॉर्मल हो सकता है, जरूरी नहीं कि हर IVF बेबी में सिजेरियन सेक्शन की जरूरत हो या कोई ऑपरेशन से बेबी निकाला जाए। They are just like any other normal babies.
हम्म। अब जो फीमेल्स आपके पास आती हैं तो मोस्टली किस तरह की कॉम्प्लिकेशंस होती हैं फीमेल्स में, what are the reasons कि you know fertility rate हमारा लो हो रहा है?
देखिए, फीमेल्स में जो फैक्टर है, एक तो ट्यूबल फैक्टर है, दूसरा यूट्रस और तीसरा अंडेदानियों की प्रॉब्लम। सो ये तीन मेन इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि एक फीमेल फैक्टर को इफेक्ट करती है।
हम्म। हम्म।
अब यूट्रस में क्या है, यूट्रस बहुत छोटा हो गया है या किसी पेशेंट का एएमएच लेवल मतलब रिजर्व खत्म हो रहा है, यूट्रस श्रिंक हो रहा है, बॉडी में हार्मोन्स कम हो गए हैं।
हम्म।
बहुत कॉमन है आज की डेट में लोगों का लो एएमएच होना, तो इसका मतलब है कि उनको जल्दी से जल्दी बेबी ले लेना चाहिए।
हाँ।
उनकी बायोलॉजिकल क्लॉक जो है, बॉडी क्लॉक है लेडी की, वो टिक कर रही है और इंडिकेट कर रही है कि गेट प्रेग्नेंट।
हम्म।
ट्यूब्स ब्लॉक हो सकती है किसी भी तरीके से, मतलब प्रॉब्लम के कारण ब्लॉक हो सकती है, ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है, एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है, जो ट्यूब्स है वो नॉर्मली फंक्शन नहीं कर रही, तो जो एग और स्पर्म का मिलन ट्यूब में होना है वो नहीं हो रहा, तो इसके लिए IVF इक्सी की जरूरत पड़ सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अंडेदानियों की जैसे है ओवरीज की प्रॉब्लम है, उसमें ओवेरियन सिस्ट हो सकती है, लो ओवेरियन रिजर्व हो सकता है, एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है, यूट्राइन फाइब्रॉइड्स हो सकते हैं, जिनके कारण प्रेगनेंसी नहीं हो सकती।
हम्म। अब ये जो IVF का प्रोसीजर है, इसमें एज का कितना बड़ा फैक्टर है, लाइक क्या?
बिल्कुल, देखिए जो IVF का प्रोसीजर है, जैसे जैसे एक लेडी की एज बढ़ती है, नॉर्मली भी बायोलॉजिकली भी उनको डिफिकल्टी हो सकती है।
हम्म। हम्म।
सो, एक कपल को जो जिसके बेबी नहीं हो रहा, मैं हमेशा एडवाइस करती हूँ कि अच्छे टाइम पे, अच्छी एज पे प्रेगनेंसी ले लेनी चाहिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसके बाद जो एंटीनेटल पीरियड, यानी कि जब वो प्रेग्नेंट हो जाएंगी, जितनी यंग होएंगी वो उतना स्मूथ चलेगा।
हम्म। हाँ।
सो पेशेंट को बहुत प्रेशियस टाइम जो है वो अपना वेस्ट नहीं करना चाहिए। बहुत सारे पेशेंट्स हैं, हमने ये ट्राई कर लिया, हमने कोई झाड़ फूक करा लिया, कोई देसी दवाई खा ली, तो वो टाइम निकल जाता है प्रेगनेंसी होने का।
हम्म। हम्म।
तो और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी अब एज की लिमिटेशन कर दिया कि एनी लेडी जो अबव 50 है वो प्रेगनेंसी नहीं ले सकती, क्योंकि उसकी बॉडी में इफेक्ट हो सकता है।
हम्म। हम्म।
पर ऐसा नहीं है किसी लेडी का अगर प्री मेच्योर मेनोपॉज हो गया है और वो 50 से कम है तो वो अपना बेबी ले सकती है।
हम्म। अब अगर किसी कपल ने लाइक IVF के लिए ऑप्ट करा है एंड उनका बेबी हो गया, now that like they they plan like second baby through the same treatment, तो उसमें क्या कोई एज का भी वो रहता है कि कितना स्पैन रखना है, एंड इज इट सेफ कि अगर आप दूसरी बार भी सेम प्रोसीजर यूज़ करें?
बिल्कुल, बहुत सारे देखिए मेरे पास पेशेंट्स आते हैं स्पेशली फ्रॉम श्रीनगर, कश्मीर, जम्मू, जो कि पहले एक बार IVF करा चुके हैं पर उनका अनसक्सेसफुल हो गया है या किसी का भी अनसक्सेसफुल हो गया, तो कोई ऐसी लिमिटेशन नहीं है।
हम्म।
जो हम यहाँ पे करते हैं, जो स्टिमुलेशन प्रोटोकॉल्स है, और नॉर्मली पेशेंट एक बार करा सकता है, दो बार करा सकता है। हाँ, इसमें हम ये पेशेंट को ऑप्शन देते हैं, जैसे हमारे यहाँ पे फ्रीजिंग फैसिलिटी है, अगर किसी पेशेंट के स्पेयर एम्ब्रियोज बच गए कि तो उनको सारे प्रोसीजर की जरूरत नहीं है, वो सिर्फ फ्रोजन ट्रांसफर करा सकते हैं।
हम्म। ओ।
सो, ऐसा कोई लिमिटेशन नहीं है कि IVF सिर्फ एक ही बार हो सकता है और अगर अनसक्सेसफुल हो गया तो वो दोबारा नहीं हो सकता।
हम्म।